आज बिहार में विधान सभा में ध्वनी मत्से आरक्षन संशोधन बिल पारित हो गया अब बिल को राज़िपाल के पास मन्जूरी के लिए भेजा जाएगा राज़िपाल के सिगनेचर के बाद उनके हस्ताक्षर के बाद आरक्षन विध्यक बिल 2023 लागू हो जाएगा और इसके साथी बिहार में आरक्षन का दाइरा 75 फीसदी पहुँच जाएगा आरक्षन बिल पास होने पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने खुशी जाहिर की तो बीजेपी नेताओं ने भी बिल का खुल कर समर्थन किया बिहार में आरक्षन की नई लकीर कीज़ दी गई है बिहार में आरक्षन 75 फीसदी होगा बिहार में शीट कालिन सत्र के चौथे दे सर्व समती से आरक्षन संशुधन बिल पारित हो गया आरक्षन बिल पारित होने के बाद मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने खुशी जाहिर की है तो पचास परसेंट की जगह पर हम लोगों ने बढ़ा करके बिहार में पहले किसे कितना आरक्षन मिलता था और अब किसे कितना आरक्षन मिलेगा ये भी जान लीजी पहले अत्यंत पिछला वर्ग को 18 फीसदी आरक्षन मिलता था अब 25 फीसदी मिलेगा पिछला वर्ग को पहले 12 फीसदी आरक्षन मिलता था अब दायरा 18 फीसदी का हो गया है वही अनुसूचित जाती के लिए 16 फीसदी आरक्षन था अब बढ़कर 20 फीसदी हो गया है अनुसोचित जन्जाती के लिए पहले एक प्रतीशत आरक्षन था अब 2 फीसदी मिलेगा आर्थिक आधार पर आरक्षन पहले की तरह ही 10 फीसदी रहेगा आरक्षन का दैरा बढ़ने पर लालू यादव ने अपने सोशल हैंडल एक्स पर प्रदेश वासियों को बढ़ाई दी दूसरी और पूरू सियम जीता नाम मांजी ने सियासत से इतर आरक्षन को लेकर जमीनी हकीकत पर प्रकाश डालने की कोशिस की तो डिप्टी सियम तेज प्रस्वी आदव सियासी मुद्दे से आगे बढ़ते नहीं देगे मंतरी बनाया और उनके बेटे को भी जो है उन्होंने मंतरी बनाने का काम है यही बात जो है वो बात के रहते हैं लेकिन इस बात को जो आज एक एक तिहासिक दिन रहा भाजपा हमेशा जो है उस चीज़ को मोरना चाहिए बिहार में अब आरक्षन 75 फीसदी होने जा रहा है कैबिनेट से मंजूरी के बाद सदन में बिल पारित हो चुका है लेकिन मांजी ने समाज और आरक्षन से जुड़े जो मुद्दे उठाए हैं उस पर सरकार को विचार करना चाहिए विरो रिपोर्ट जी मीडेग